आज आज में आप सबसे हैंड रब किस तरह से बना सकते हैं और बच्चे किस तरह से यूज कर सकते हैं आपको बताओंगी यह इसे बहुत पसंद है hand cleaning देखिए चोटे बच्चें को भी अच्छी तरह से पता है किस तरह से clean करना चाहिए देखिए वो step by step किस तरह से clean कर रही है और अभी मैं आपको बताऊंगे कि यह किस तरह से बनाना चाहिए आपको चाहिए थोड़ा सा spirit अप जितनी quantity में बनाना चाहते है उतनी quantity में spirit ले ले जिए और उसमें दालिए अलवेरा जिल अलवेरा जिल आप जितनी quantity में spirit ले रही है उसी हिसाब से आप अलवेरा जल ले सकते हैं यहां पर मैंने तकरीबिन 20-30 ml तक का नो स्पिरिट लिया है तो वहां पर मैंने एक दो से तीन स्पून तक अलवेरा जिल यूज कर रही आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा रही है अलवेरा जल एंड स्पिरिट से क्या होगा स्पिरिट अलकॉलिक है आपको पता है कि अलकॉलिक जो स्पिरिट होता है जो आपके हाथ के जर्म स्किल करने में बहुत अच्छा से मदद करता है एंड उसके बाद मैं आपको बत अच्छा सा स्मेल आएगा जैसे हम बाजार में खरीते हैं ना कुछ उस तरह से रहेगा तो यहां पर मैं थोड़ा सा इसमें ढकन में ही डालके रोजमेरी आपको दिखा रही हो तो इस तरह से थोड़ा से एसेंचल डाल दीजिए ड्रॉप्स आप चाहे तो लेमेन ओरेंज ल अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूं क्यूंकि और उसके बाद में जो बॉटल आपके पास बॉटल रहेगा ना घर पे आप वो बॉटल यूज़ कर सकते हैं या कौन सा भी बॉटल जो आप रेगुलर्ली हैं वाश का जो बॉटल रहता ना वो भी उसकर सकते हैं आप यह पर मैंने मेरा स्प्री बॉटल टूनर का स्प्री बॉटल खाली हो गया था तो इसी वजह से मैंने यूज़ किया है और यह मेरा हैंड़ रेडी होगे तयार है मेरा hand rub ready होके तयार है spirit आपको फामसी में कहीं भी मिलेगा आप spirit वहां से खरीच सकते हैं बस इतना ही आज कल hand rub में बहुत मिलावट चल रही है तो आपको घर बना घर बेटे ही इस तरह से बना सकते हैं तो आज का वीडियो बस इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो पसंदे है लाइक शेर और सब्सक्राइब